आज हम बात करेंगे जो हमारा Gm Loco है उसमें गाड़ी संचालन के दौरान यदि पावर ग्राउंड आता है तो पावर ग्राउंड को कैसे हमारे को दूर करना है और फिर गाड़ी का संचालन हमारे को करना है। तो देखिए, हमारे पास जो Gm Loco होता है उसमें जो जीआर आती है वो मुख्य रूप से दो स्थिति में आती है। मोटरिंग के समय, मोटरिंग के समय जो जीआर आती है उसको हम बोलते हैं पावर ग्राउंड, और ब्रेकिंग के समय यानी कि जब हम डायनामिक ब्रेक लगाते हैं उस समय जो जीआर आती है उसको बोलते हैं हम डायनामिक ब्रेक ग्राउंड। तो हमने डायनामिक ब्रेक ग्राउंड के ऊपर एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो को आप देख के डायनामिक ब्रेकिंग के समय जो ग्राउंड आती है उसको आप दूर कर सकते हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे पावर ग्राउंड के बारे में कि जब पावर ग्राउंड आ जाती है यानी कि हमारे लोको में अर्थ फॉल्ट आ जाता है तो उस अर्थ फॉल्ट को कैसे हमारे को दूर करना है और फिर आगे गाड़ी का संचालन किस तरह से सुरक्षित करना है। तो अभी हम पहले बात करेंगे हमारे पास जो EM-2000 power है उस पावर में यदि ट्रैक्शन के समय पावर ग्राउंड आता है तो क्या करना है। हमारे पास जो EM-2000 लोको है, चाहे वो सिंगल कैब है या ड्यूल कैब है, यदि ट्रैक्शन के समय यदि पावर सर्किट में अर्थ फॉल्ट आता है तो क्या मैसेज हमारे को मिलते हैं, क्या-क्या संकेत मिलते हैं। तो जब भी पावर ग्राउंड आता है ट्रैक्टिव एफर्ट मीटर शून्य हो जाता है। लोको पर जब एकदम हमारा ट्रैक्टिव एफर्ट मीटर शून्य होगा तो लोको पर अचानक जर्क आएगा, अलार्म बजता रहेगा, यानी कि लोको पर घंटी बजने लग जाएगी। EM-2000 की जो कंप्यूटर की जो स्क्रीन है उस पर मैसेज इस तरह से हमारे को मिल जाएगा, alarm no load GR traction, यानी कि जीआर आने पर यह संकेत हमारे को मिलेंगे। लगभग सभी लोकों में, जैसे हमारा EM-2000 या सीमेंस का लोको रहेगा या मैदा का लोको रहेगा, तो पावर ग्राउंड आने पर यह संकेत हमारे को सभी लोकों में मिलते हैं। यानी कि हमारा टी शून्य हो जाता है, लोको पर जर्क आ जाता है, अलार्म बजने लगता है, कंप्यूटर के डिस्प्ले पर मैसेज भी मिल जाता है। अब EM-2000 लोको में जीआर रिसेट करना है तो कैसे करेंगे? सबसे पहले जब हम गाड़ी चला रहे हैं तो थ्रोटल हमारे को आइडल पर लाना है। थ्रोटल को हम आइडल पर लेके आते हैं। अगर हमारे पास सीमेंस का एस वन वर्जन लोको है तब भी यही काम करना है। सबसे पहले हमको थ्रोटल आइडल पर लाना है। थ्रोटल आइडल पर लाके और हमारे को देखना है कि डिस्प्ले पर जो हमारा एफ थ्री फंक्शन की है उसके ऊपर रिसेट लिखा हुआ आया या नहीं आया। यदि डिस्प्ले पर एफ थ्री फंक्शन की के ऊपर रिसेट लिखा हुआ आ जाता है तो हमारे को एफ थ्री फंक्शन की दबाना है और जी आर को रिसेट करना है। लेकिन हमने देखा कि थ्रोटल आइडल पर लाने से डिस्प्ले पर एफ थ्री फंक्शन की पर रिसेट का ऑप्शन नहीं आया, तो फिर हमारी गाड़ी अभी चल रही है, चलती गाड़ी में कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करना है। और कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करने के लिए हमारे को पांच काम करने होते हैं। Throttle idle, reversal handle neutral पे करते हैं, ई आर और जी एफ के स्लाइड स्विच को ऑफ करते हैं और जो हमारा आइसोलेशन स्विच है उसको रन से हम आइसोलेट पे करते हैं। ये काम करने के बाद यदि EM-2000 और सीमेंस के एस वन वर्जन लोको में जो हमारा डिस्प्ले है उस पर एफ थ्री फंक्शन की के ऊपर रिसेट लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस तरह से मैसेज जो था वहाँ पर हमारा एफ थ्री फंक्शन की के ऊपर ये रिसेट लिखा हुआ जाएगा। अब एफ थ्री फंक्शन की दबाना है और ग्राउंड को रिसेट करना है। यदि 10 मिनट में ऐसी समस्या 3 बार आ जाती है, यानी कि 3 बार जी आर आ जाती है, तो 3 बार तक हम क्या करेंगे, पहले थ्रोटल को आइडल पे लाएंगे, देखेंगे कि एफ थ्री फंक्शन की के ऊपर रिसेट लिखा हुआ जाता है तो एफ थ्री फंक्शन की हम दबाएंगे और जी आर को रिसेट कर देंगे। लेकिन थ्रोटल आइडल पर लाने से नहीं जाती है जी आर, तो वही कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करके और 3 बार तक तो हम जी आर को रिसेट कर सकते हैं 10 मिनट। लेकिन 10 मिनट में यदि हमारी जी आर चौथी बार आ जाती है तो फिर चौथी बार आने पर जीआर हमारी थ्रोटल को आइडल पर लाने से या कंट्रोल स्टैंड को सिक्योर करने से जीआर नहीं जाती है। फिर हमारे को कंप्यूटर सर्किट ब्रेकर का रिसाइकल करना पड़ता है, तब जाके हमारी जीआर दूर होती है, यानी कि जो जीआर लॉकआउट हुई है वो दूर होती है। तो हम आगे देखेंगे कि जीआर लॉकआउट होने पर उसको कैसे दूर करना है। अब एस थ्री वर्जन हमारा सिंगल कैब लोको भी होता है और ड्यूल कैब लोको सभी एस थ्री वर्जन होते हैं, तो उनमें जीआर आती है तो क्या करना है। सीमेंस एस थ्री वर्जन में हमारे को वही काम करना है जो उधर किया था। पहले हमारे को थ्रोटल आइडल पर लाना है। थ्रोटल को आइडल पर लाने से यदि जीआर ऑटो रिसेट नहीं होती है तो हम कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करेंगे, लेकिन थ्रोटल आइडल पर लाने से ही यदि हमारी जीआर ऑटो रिसेट हो जाती है, यानी कि जो डिस्प्ले पर जीआर का मैसेज आया हुआ है वो मैसेज चला जाता है, तो हमको फिर कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन थ्रोटल को आइडल पर लाने से जीआर ऑटो रिसेट नहीं होती है तो फिर चलती गाड़ी में हम कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करेंगे। वही पांच काम, throttle idle, reversal, neutral, E R G F off और आइसोलेशन स्विच को रन से आइसोलेट पे कर देंगे। तो जीआर हमारी अब ऑटो रिसेट हो जाएगी, यानी कि डिस्प्ले पर जो मैसेज बना हुआ था जीआर का वो चला जाएगा। यदि 10 मिनट में तीन बार जीआर आती है तो तीन बार तक तो हम थ्रोटल आइडल पर लाएंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, हर बार डिस्प्ले से मैसेज हमारा चला जाएगा और जीआर ऑटो रिसेट हमारी होती रहेगी। लेकिन 10 मिनट के अंदर यदि हम चौथी बार नोचअप करते हैं, यानी कि गाड़ी चलाने के लिए, और जीआर ऑपरेट हो जाते हैं और उस जीआर को रीसेट करने के लिए हम थ्रोटल को आइडल पर लाते हैं तो हमारी जीआर ऑटो रिसेट नहीं होती है। और चौथी बार जब जीआर ऑपरेट हो जाती है तो डिस्प्ले पर लॉकआउट का मैसेज मिल जाता है। अब पहले हमारे को क्या करना है कि जब जीआर लॉकआउट हो जाती है हमारी, तो जीआर लॉकआउट से हमारे को बाहर आना पड़ेगा। तो जीआर लॉकआउट से बाहर आने के बाद ही फिर हमारे को जो ट्रक वन है, ट्रक टू है, बारी बारी से एनेबल से डिसेबल और डिसेबल से एनेबल करके देखना है, यानी कि खराबी ट्रक का हमारे को पता लगाना है और खराबी ट्रक को डिसेबल करके आगे गाड़ी का संचालन हमारे को करना है।
यदि हमारे पास मैदा का लोको है तो मैदा के लोको में जीआर आ जाती है तो कैसे रिसेट करना है। मैदा यानी कि six nine six M S loco भी इसको बोलते हैं। तो यहाँ पर भी जीआर ऑपरेट होने पर हम पहले थ्रोटल को आइडल पे करेंगे। थ्रोटल को आइडल पर लाने पर पंद्रह सेकंड वेट करेंगे। यदि पंद्रह सेकंड वेट करने पर भी जीआर का मैसेज डिस्प्ले से नहीं जाता है तो फिर यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, वही चलती गाड़ी में कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करेंगे। कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करने के लिए वही पांच काम करेंगे। Throttle idle, reversal, neutral, E R G F off और आइसोलेशन स्विच को आइसोलेट पे कर देंगे और पंद्रह सेकंड हम वेट करेंगे। पंद्रह सेकंड वेट करने के बाद हमारा जो जीआर का मैसेज डिस्प्ले पर है वो चला जाएगा, यानी कि जीआर ऑटो रिसेट हो जाएगी। मैदा के लोकों में एक घंटे में तीन बार जीआर हमारी थ्रोटल को आइडल पर लाने से या कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करने से जीआर ऑटो रिसेट हो जाएगी। लेकिन एक घंटे में तीन बार यदि जीआर हमारी ऑटो तो रिसेट हो रही है, लेकिन एक घंटे के अंदर ही यदि हम चौथी बार नोचअप कर देते हैं गाड़ी संचालन करने के लिए, तो एक घंटे में चौथी बार जब जीआर आ जाती है तो ग्राउंड लॉकआउट का मैसेज डिस्प्ले पर आ जाता है और चौथी बार थ्रोटल आइडल पर लाने से या फिर कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करने से पंद्रह सेकंड वेट करने पर भी हमारी जीआर ऑटो रिसेट नहीं होती है। तो इस स्थिति में हम क्या करेंगे, यदि आइडल पर हमारा ब्लॉक सेक्शन साफ हो जाता है तो सेक्शन क्लियर करके हम गाड़ी को खड़ी करेंगे। यदि सेक्शन क्लियर नहीं होता है तो हम सुरक्षित स्थान पर गाड़ी को खड़ी करेंगे। और अब पहले जो जीआर लॉकआउट हुई है तो जीआर लॉकआउट से बाहर आने की कार्रवाई हम करेंगे। तो आगे अभी जीआर लॉकआउट से कैसे बाहर आते हैं वो भी कार्रवाई हम देखेंगे। जीआर लॉकआउट से बाहर आने के बाद फिर हमारा जो मैदा का लोको है उसमें प्रत्येक मोटर को हम अलग-अलग काट सकते हैं। तो यहाँ पर प्रत्येक मोटर को हम बारी-बारी से काट कर खराबी वाली मोटर का पता लगाएंगे। खराबी वाली मोटर यदि हमारे को मिल जाती है, जीआर दूर हो जाती है, तो खराबी वाली मोटर के तीन सर्किट ब्रेकर जो सर्किट ब्रेकर पैनल पर लगे हुए हैं, संबंधित टीम के तीन सर्किट ब्रेकर भी हम पैनल पर ऑफ कर देंगे। यानी कि जब हमारा ईएमडी या सीमेंस या मैदा के लोकों में जब बार बार जीआर आने से जीआर लॉकआउट हो जाती है तो उससे कैसे बाहर आए।
तो देखिए यहाँ पर ईएमडी और सीमेंस के लोकों में 10 मिनट में तीन बार तक और मैदा के लोकों में एक घंटे में तीन बार तक तो जीआर हमारी रिसेट हो जाती है। और हमने देखा भी है पिछले स्लाइड में कि हमारी जीआर तीन बार तक कैसे रिसेट हो रही है। यदि एमडी सीमेंस के लोकों में 10 मिनट में चौथी बार और मैदा के लोकों में एक घंटे में चौथी बार जीआर ऑपरेट हो जाती है तो ईएमडी लोको में चौथी बार रिसेट का ऑप्शन एफ थ्री फ़ंक्शन की के ऊपर लिखा हुआ नहीं आता है। और सीमेंस और मैदा के लोकों में जीआर ऑटो रिसेट नहीं होती है। और इन सभी लोकों में लास्ट में फिर जीआर लॉकआउट हो जाती है और डिस्प्ले पर लॉकआउट का मैसेज इस तरह से मिल जाता है, no power ground ground relay lockout का। जब भी ये मैसेज हमारे को मिल जाता है तो फिर इस लॉकआउट से हमारे को बाहर आना पड़ता है, तभी हम आगे गाड़ी का संचालन कर पाते हैं, तभी हम ट्रक वन ट्रक टू या मोटर को काट के देख पाते हैं। जीआर लॉकआउट से बाहर आने के लिए हमारे को पहले सेक्शन क्लियर करना होता है, क्योंकि हम जीआर लॉकआउट से बाहर आएंगे तो गाड़ी को खड़ी करना पड़ेगा। तो पहले हम सेक्शन को क्लियर करेंगे। यदि हमारा सेक्शन क्लियर नहीं होता है तो हमारे को सुरक्षित स्थान पर गाड़ी को खड़ी करना है और गाड़ी खड़ी करने के बाद फिर कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करना है। और कंट्रोल स्टैंड सिक्योर करने के लिए वही पांच काम हमारे को करने होते हैं: throttle idle, reversal, neutral, E R jeep के स्लाइड स्विच को ऑफ करेंगे और जो हमारा आइसोलेशन स्विच है इसको रन से आइसोलेट पे कर देंगे। अब गाड़ी हमारी खड़ी है ब्लॉक सेक्शन में या किसी स्टेशन पे, बीपी ड्रॉप होने से भी बचाना है। जब हम यहाँ रिसाइकिल करेंगे तो रिसाइकल करने पर यदि हमारा बीपी बचाना है हमारे को तो एलटी स्विच को कहाँ डाल देना है, लीड से हमारे को टेस्ट पे कर देना है, जिससे हमारी गाड़ी का अभी बीपी ड्रॉप नहीं होगा। क्योंकि अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो हमारा कंप्यूटर का सर्किट ब्रेकर है इसको ऑफ करेंगे और कंप्यूटर सर्किट ब्रेकर ऑफ करके 20 से 30 सेकंड वेट करेंगे और 20 से 30 सेकंड वेट करके वापस कंप्यूटर का सर्किट ब्रेकर ऑन कर देंगे। तो ये हो जाता है हमारा कंप्यूटर सर्किट ब्रेकर का रिसाइकल।
अगर यहाँ हम इस स्थिति में एलटी स्विच को लीड से टेस्ट पे नहीं करेंगे तो हमारी गाड़ी का बीपी प्रेशर पूरा जीरो हो जाएगा और फिर बीपी प्रेशर लाने में हमारे लोको में बहुत टाइम लग जाएगा, चार पाँच मिनट हमारे ख़राब हो जाते हैं, रिटेंशन बढ़ जाता है। कभी गाड़ी चढ़ाई वाले सेक्शन पे चल रही है तो वहाँ पर गाड़ी को स्टार्ट कर पाना संभव नहीं होता है। तो ऐसी स्थिति में बीपी प्रेशर को ड्रॉप होने से बचाना है तो एलटी स्विच को हमारे को टेस्ट पे रख देना है। अब कंप्यूटर का रिसाइकल हमने कर लिया है। फिर रिसाइकल होने के बाद एलटी स्विच को हमारे को टेस्ट से लीड पर रख देना है और डिस्प्ले पर ए नाइन के एफ एस की दस सेकंड की पेनल्टी का मैसेज आता है। तो हमारे को ए नाइन को मैसेज के अनुसार एफ एस पर दस सेकंड रखकर और दस सेकंड की पेनाल्टी रिकवर करना है। अब पेनाल्टी रिकवर होने के बाद यानी कि रिसाइकल होने के बाद जो एलटी स्विच हमने टेस्ट पे रखा है उसको टेस्ट से हम लीड पर करेंगे और लीड पे करने के बाद जो डिस्प्ले पर ए नाइन की दस सेकंड की जो मैसेज मिला हुआ है पेनाल्टी रिकवर करने का, वो पेनाल्टी हम रिकवर करेंगे और फिर बीपी प्रेशर का पाँच के जी आना हम सुनिश्चित करेंगे। उसके बाद हमारा जो कंट्रोल स्टैंड हमने सिक्योर किया है उसको सामान्य करेंगे, यानी कि हमारा जो आइसोलेशन स्विच जो हमने आइसोलेट पे कर रखा है उसको हम रन पे कर देंगे। ई आर और जी एफ के स्लाइड स्विच को ऑन कर देंगे, जो हमारा रिवर्सल है उसको जाने वाली दिशा में सेट करेंगे और थ्रोटल से नॉचअप करके हमारे को देखना है। अब ये काम होने के बाद हमारे को क्या करना है कि ईएमडी और सीमेंस का जो लोको होता है, इन लोको में दोनों ट्रक को बारी बारी से डिसेबल करके हमारे को देखना है, यानी कि डिसेबल और एनेबल करके देखना है। फॉल्टी ट्रक को पता लगाना है और फॉल्टी ट्रक को हमारे को डिसेबल करके और एक ट्रक पर यानी कि तीन मोटरों पर आगे गाड़ी का संचालन करना है। यदि मैदा का लोको है हमारे पास तो बारी बारी से ट्रैक्शन मोटर काट के देखना है, फॉल्टी ट्रैक्शन मोटर का पता लगाना है। जब हमारे को खराबी वाली मोटर का पता लग जाता है तो उससे संबंधित तीन सर्किट ब्रेकर भी हमको सर्किट ब्रेकर पैनल पे ऑफ करना होता है। तो यदि हमारे पास एमडी और सीमेंस का लोको है तो यहाँ पर हमारा ट्रक वन और ट्रक टू होता है। तो जो हमारा ट्रक वन होता है वो यहाँ पर ट्रैक्शन मोटर एक, दो और तीन को सप्लाई देता है जब हमारा टीसीसी सर्विस में रहता है, यानी कि ट्रक वन एनेबल रहता है। जो ट्रक नंबर दो है वो हमारा चार, पाँच और छः नंबर मोटर को सप्लाई देता है।
अभी हमने कंप्यूटर सर्किट ब्रेकर का रिसाइकल कर लिया, यानी कि जीआर लॉकआउट से हम बाहर आ चुके हैं। तो हमारे को क्या करना है, ये जो ट्रक वन ट्रक टू है, जब सर्विस में रहते हैं यानी कि एनेबल रहते हैं तो सभी छः की छः मोटरों को इस तरह से करंट देते रहते हैं। लेकिन हमारे को यहाँ पर ट्रक वन ट्रक टू को अब काट के देखना है, यानी कि खराबी का पता लगाना है। तो देखिए हमारा ट्रक वन ट्रक टू को हम चलती गाड़ी में भी डिसेबल कर सकते हैं और खड़ी गाड़ी में भी डिसेबल कर सकते हैं। तो अभी हमारा जो ट्रक वन है इसको हम क्या करेंगे, एनेबल से डिसेबल करेंगे। तो जैसे हमारा जो ये ट्रक वन है इसको हम एनेबल से डिसेबल करते हैं तो हमारी ट्रैक्शन मोटर एक दो तीन में करंट जाना बंद हो जाता है, यानी कि सप्लाई जाना बंद हो जाती है। अब हमारे को नोचअप करके देखना, यानी कि गाड़ी का संचालन करना है। यदि गाड़ी रनिंग में है तो रनिंग में भी ये ट्रक वन है, इस तरह से हमारे को डिसेबल करना है डिस्प्ले में जाके और नोचअप करके यानी कि गाड़ी चलाना है। यदि जीआर नहीं आती है तो खराबी हमारी ट्रैक्शन मोटर एक दो तीन में से किसी एक में थी, तो इस ट्रक को हमारे को डिसेबल रखना है और गाड़ी चलाना है। लेकिन ट्रक वन को डिसेबल करने के बाद भी जीआर आती है तो इस ट्रक को हम वापस एनेबल कर देंगे, यानी कि सर्विस में लाएंगे। अब हमारा जो दूसरा नंबर का ट्रक है इसको हम एनेबल से डिसेबल करेंगे। तो जैसे ही ट्रक नंबर दो को डिसेबल करते हैं तो हमारी चार पाँच और छः नंबर मोटर में करंट जाना बंद हो जाता है। अब नोचअप करेंगे, गाड़ी चला के देखेंगे, गाड़ी चल रही है तो पूरी आठ नोच लगा के देखेंगे। जीआर नहीं आती है तो खराबी चार पाँच छः मोटर में है। तो ट्रक नंबर दो को डिसेबल रखना है और गाड़ी चलाना है। जब ट्रक खराबी हमारे को पता लग जाती है, जब हम ट्रक डिसेबल रख के गाड़ी चला रहे हैं तो हमारा टी बी साठ परसेंट तक हमारे को मिलेगा। अब लोड ज़्यादा है या चढ़ाई का सेक्शन है तो पीसीआर को सूचित करना है और सहायता लोगों की मांग करना है। यदि लाइट लोड है, जा सकता है एक ट्रक पे, तो गाड़ी का संचालन हमारे को करना है। यदि दोनों ट्रक हमने डिसेबल करके देख लिया फिर भी जीआर आती है तो हमारी जीआर अब अंडर फ्रेम से नहीं है, यानी कि मोटरों से नहीं है, अब हमारी जीआर अपर फ्रेम से है। तो उसके लिए हमारे को पीसीआर और सेड से बात करना है, वो जो भी निर्देश देते हैं उसका पालन करते हुए हमारे को आगे गाड़ी का संचालन करना है। यदि हमारे पास मैदा का लोको है तो मैदा के लोको में जो हमारा ट्रैक्शन मोटर एक है उसको सप्लाई देता है टीसीसी वन, दो को सप्लाई देता है टीसीसी दो, तीन को सप्लाई देता है टीसीसी तीन और चार को टीसीसी फोर, पाँच को टीसीसी फाइव और छः को टीसीसी सिक्स। जब सभी टीसीसी हमारे सर्विस में रहते हैं तो छः की छः मोटरों को सप्लाई इस तरह से मिलती रहती है।
अब यहाँ पर हमारे को जब मैदा का लोको है तो यहाँ पर हम प्रत्येक मोटर को अलग अलग काट सकते हैं, या अलग अलग मोटर काटने की सुविधा हमारे को दी है। तो मोटर यहाँ पर भी हम चलती गाड़ी में भी काट सकते हैं या खड़ी गाड़ी में भी। तो यहाँ पर बारी बारी से जब जी आर लॉकआउट हो जाती है, जी आर लॉकआउट से हम बाहर आ जाते हैं, तो एक से लेके छः मोटरें हमारे को काट के देखना है। जिस मोटर को काटने पर नोचअप करते हैं, गाड़ी चलाते हैं, जो मोटर हमने काटी जी आर नहीं आती। जैसे हमने यहाँ पर देखा कि हमारा तीन नंबर मोटर हमने कट इन से कट आउट कर दिया। अब तीन नंबर मोटर हमने कट इन से कट आउट किया, आठ नोच लग रही है, हमारी गाड़ी चल रही है, जी आर नहीं आती है, तो खराबी हमारी ट्रैक्शन मोटर तीन में है। अब हमारे को खराबी का पता यहाँ चल जाता है कि हमारी खराबी तीन में है। कभी कभी जी आर आने पर धुआं भी आ जाता है मोटरों से, तो वहाँ तो हमारे को सीधा सीधा पता लग जाता है कि इस मोटर में खराबी होने के कारण धुआं आने से हमारी जी आर आई है। धुआं नहीं आता है कभी तो हमारे को बारी बारी से सभी मोटरें काट के देखना होता है। अब तीन नंबर मोटर हमारे यहाँ पर हमने कटिंग से कटआउट कर दिया है, खराबी पता लग जाती है, तो ट्रैक्शन मोटर तीन के हमारे को सर्किट ब्रेकर भी ऑफ करना है। तो ट्रैक्शन मोटर तीन के जो सर्किट ब्रेकर हमारे को ऑफ करना है वो करना है डी सी एल थ्री यानी कि तीन नंबर वाला, टी सी सी तीन नंबर कंप्यूटर और साथ में टी सी सी का ब्लोवर ये तीन नंबर वाला, यानी कि ये तीन सर्किट ब्रेकर भी हमारे को सर्किट ब्रेकर पैनल पर जब खराबी मोटर का पता लग जाता है तो हमारे को ये तीन सर्किट ब्रेकर ऑफ करना है और गाड़ी चलाना है। लेकिन सभी मोटरें हमने कट इन से कट आउट करके देख लिया है, फिर भी जी आर आती है तो हमारी जी आर अपर फ्रेम से है। अपर फ्रेम से जी आर आने पर हमारे को सेड और पी सी आर से बात करना है। तो इस तरह से जी आर आने पर हमारे को उसको दूर करना है और आगे गाड़ी का संचालन करना है। सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह के वीडियो आप देखते रहिए और अपनी नॉलेज को अपडेट करते रहिए।